बचपन में हम सभी ने snow white की स्टोरी जरूर सुनी है। snow white के स्टेप मदर का वो famous dialogue, mirror mirror who is the most beautiful in the world. आज मैं आप सभी को वही स्टोरी सुनाऊंगी, पर थोड़ा हटकर। मूवी का नाम है Snow White and the Huntsman. यह मूवी 30 मई 2012 को रिलीज हुई थी। यह मूवी अपने बेस्ट विजुअल इफेक्ट और बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइन के लिए दो बार ऑस्कर के लिए नॉमिनेट भी हुई है। तो चलिए मूवी स्टार्ट करते हैं। एक समय की बात है, एक रानी स्नोफॉल को देख रही थी। उसे एक खिला गुलाब दिखा जो इस भयानक ठंड को चुनौती दे रहा था। उसने उस गुलाब को टच किया, जिससे उसे कांटा चुभा और खून की तीन बूंदें बर्फ पर गिरी। खून का लाल रंग बर्फ की सफेदी में इतना अच्छा लग रहा था कि उसने मन ही मन सोचा, मेरा बच्चा बर्फ की तरह सफेद हो, उसके होंठ खून की तरह लाल हो और बाल इतने काले जैसे काल का पंख, और इस गुलाब की तरह वह शक्तिशाली हो। यह थी किंगडम ऑफ डेवर की क्वीन इलेनोर। इसके बाद हम देखते हैं क्वीन इलेनोर और किंग मैग्नस को एक सुंदर बेटी होती है जिसका नाम वो snow white रखते हैं। वो बहुत ही सुंदर थी और निडर भी, इसलिए उसे सभी प्यार करते थे। किंग मैग्नस के राज्य में सभी खुशी से रहते थे। समय आगे बढ़ता गया और विलियम के साथ खेलती हुई snow white बड़ी हो रही थी और क्वीन इलेनोर बीमार। और एक दिन ऐसा हुआ कि इलेनोर मर गई। उसके मरने के बाद किंग मैग्नस और snow white अकेले रह जाते हैं। क्वीन इलेनोर के जाने के बाद किंग मैग्नस टूट जाते हैं। उनकी ऐसी हालत का फायदा उठाते हुए एक रहस्यमय काली सेना इस राज्य पर हमला कर देती है। वार में किंग मैग्नस तो जीत जाते हैं, लेकिन तभी राजा का एक सिपाही उसे बताता है कि उन काली सेना ने एक लड़की को बंदी बनाया था। जब राजा उसे आजाद कराते हैं तो वो बहुत डरी हुई थी, पर उसकी खूबसूरती देखकर किंग मैग्नस को उससे प्यार हो जाता है। इसका नाम था रेवेना। वो रेवेना से कहते हैं, my lady, मैं आपको हार्म नहीं करूंगा, आप सेफ है। नेक्स्ट डे किंग मैग्नस और रेवेना की शादी होती है। रात में राजा मैग्नस रेवेना से कहते हैं, तुम्हारी खूबसूरती ने मुझे बर्बाद कर दिया है। यह बात तो राजा ने प्यार में कही थी। तब रेवेना उससे कहती है, आपने सही कहा। इसके बाद हम देखते हैं किंग मैग्नस की हालत अचानक खराब होने लगती है और रेवेना उनसे कहती है, इसी तरह एक राजा ने अपनी बूढ़ी पत्नी को छोड़कर मुझसे शादी की थी और मेरी लाइफ को बर्बाद किया था। मैं जानती थी कि मेरी उम्र बढ़ने पर वो मुझसे भी छोड़ देगा। मर्द ऐसे ही होते हैं, धोखेबाज। पहले मैं तुम्हारी जान लूंगी, फिर तुम्हारा राज्य लूंगी। और वो किंग मैग्नस को एक खंजर से मार डालती है। अब हमें पता चलता है कि रेवेना एक विच है और वह काली सेना डार्क आर्मी उसी की थी जिसके जरिए उसने राजा को फंसाया था। इसके बाद हम देखते हैं कि वह जाकर महल का दरवाजा खोल देती है।
जिसके
इसके बाद सभी डार्क आर्मी महल के अंदर आ जाते हैं। डार्क आर्मी में रेवेना का भाई फिन भी था। फिर वे सभी मिलकर पूरे राज्य पर हमला कर देते हैं।
हैं।
snow white जब देखती है कि उसके पिता मर चुके हैं और सभी तरफ युद्ध छिड़ गया है, तब वो अपनी जान बचाकर वहां से भागती है। उसे उसका दोस्त विलियम दिखता है जो अपने पिता के साथ घोड़े पर सवार होकर जा रहा था। snow white को विलियम अपने साथ घोड़ा पर बैठाना ही चाह रहा था, लेकिन तब तक फिन पीछे से आकर snow white को पकड़ लेता है। रेवेना snow white को महल के उत्तरी मीनार में कैद कर देती है। रेवेना इतनी बुरी विच थी कि उसके आने से वहाँ की प्रकृति सूखने लगी, वीरान हो गई, हर तरफ उदासी और गरीबी फैल गई। अब समय काफी बीत चुका था और हम देखते हैं कि कैद में रह रही snow white अब बड़ी हो गई है, लेकिन इतने सालों के बाद भी रेवेना उतनी ही सुंदर है। जहाँ पूरा राज्य भूख गरीबी में मर रहा था, वहाँ वो दूध से नहाया करती थी। वही बहता हुआ दूध लोग पी रहे थे। फिन अपनी बहन के लिए सुंदर लड़कियों को पकड़ कर लाता था।
और
रेवेना अपनी ब्लैक मैजिक से लड़कियों की उम्र और खूबसूरती छीन लिया करती थी और उन्हें मार देती थी।
वो
इस तरह वो हमेशा ही सुंदर और जवान बनी रहती थी।
उस
उसके पास एक मैजिकल मिरर था जिससे वो पूछती है कि इस दुनिया में सबसे सुंदर कौन है। पहले हमेशा वो मिरर रेवेना को सुंदर बताता था, आज वो snow white को सबसे सुंदर बताता है।
पर
यह सुनकर रेवेना को बहुत गुस्सा आता है। तब रेवन से मिरर बताता है, जब से snow white जवान हुई है वो बहुत ही सुंदर होती जा रही है, इसलिए तुम्हें कमजोरी महसूस होने लगी है और तुम्हारी शक्तियाँ भी कम होती जा रही है। snow white ही है जो तुम्हें मार सकती है। अगर तुम snow white को मारकर उसका दिल हासिल कर लेती हो तो तुम हमेशा जवान और शक्तिशाली रहोगी। तुम्हें किसी और लड़की की उम्र छीनने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तभी वो अपने भाई फिन को बुलाती है। यहाँ दूसरी तरफ हम देखते हैं कि snow white को अपने सेल में दो चिड़ियाएं दिखती है और वह उसके पास जाती है। तब उसकी नजर दीवार पर लगे एक कील पर पड़ती है। वह उस कील को निकालकर अपने पास छिपा लेती है। तभी हम देखते हैं फिन उसके सेल में आता है। snow white उससे पूछती है कि तुम कभी मेरे सेल के अंदर नहीं आए, तो आज क्यों आए हो, तुम्हें क्या चाहिए? तब फिन उससे बताता है कि रेवेना को तुम्हारा दिल चाहिए। वह snow white को घायल करता उसके पहले ही snow white फिन पर उस कील से हमला कर देती है और वह सेल से बाहर आकर फिन को लॉक कर देती है और वहां से भागती है। लेकिन रेवेना की सेना snow white को घेर लेते हैं। तभी हम उस दो चिड़िया को फिर से देखते हैं जो दीवार के नीचे बने एक छोटे से सुरंग के पास उड़ रही होती है, जैसे कि वो snow white को भागने के लिए रास्ता दिखा रही हो। snow white बिना वक्त गवाए उस सुरंग में कूद जाती है और सुरंग के अंदर के पानी के साथ बहती हुई महल के बाहर निकल आती है। फिर उसे वही चिड़िया दिखती है जो एक सुंदर घोड़े के ऊपर उड़ रही थी। snow white उस घोड़े पर बैठकर वहां से भागने लगती है। उसके पीछे रेवेना की आर्मी आ रही थी। snow white भागती हुई डार्क फॉरेस्ट के अंदर चली जाती है, जहां रेवेना की शक्तियां काम नहीं करती। डार्क फॉरेस्ट एक ऐसी जगह है जहां से कोई भी बचकर वापस नहीं आता। वहां पर बहुत अजीब तरह के मैजिकल क्रिएचर है और वहां जाने पर लोगों को भ्रम होने लगता है और वो जितना डरते हैं ये जंगल उसे उतना ही और डराती है। इसलिए डार्क आर्मी को महल की तरफ वापस लौटना पड़ता है। snow white के चले जाने से रेवेना बहुत गुस्सा हो जाती है और वो फिन से कहती है, कोई ऐसा व्यक्ति लेकर आओ जो उस डार्क फॉरेस्ट में जाकर snow white को पकड़ कर ला सके। फिर फिन उसे सजेस्ट करता है मैं एरिक हंसमैन को वहां भेजना चाहिए।
क्या
मैं आपको बता दूं, एरिक हंसमैन एक ऐसा इंसान है जो उस डार्क फॉरेस्ट से जिंदा वापस लौटा था। एक समय था वो एक बड़ा योद्धा था, पर उसकी पत्नी के डेथ हो जाने के बाद वह टूट चुका था और आजकल सोने के सिक्कों के बदले लोगों का काम करता है और वो सारा पैसा शराब में लुटा देता है, इसलिए उसकी कोई इज्जत नहीं है।
और
यहाँ दूसरी तरफ हम देखते हैं snow white का घोड़ा दलदल में फंस चुका था, इसलिए वो पैदल ही आगे बढ़ने लगती है। वह बहुत ही डरी हुई थी और डार्क फॉरेस्ट उसे और भी ज्यादा डरा रहा था। उसे भ्रम हो रहा था कि यह पेड़ शैतान बन जा रहे हैं, उस पर हमला कर रहे हैं, कुछ साया उसके पीछे पड़ जा रहे हैं। वो इतनी डरी हुई थी कि बेहोश हो जाती है। यहाँ महल में हम देखते हैं कि हंसमैन से रेवेना कहती है कि उसे किसी को पकड़ कर लाना है जो डार्क फॉरेस्ट के अंदर चला गया है। इस पर हंसमैन बोलता है कि तब तो वो अब तक मर चुका होगा। तब रेवेना उसे बोलती है वो एक लड़की है। हंसमैन उससे पूछता है वो लड़की रेवेना के लिए इतनी खास क्यों है, पर रेवेना उसे नहीं बताती कि वो किंग मैग्नस की बेटी snow white है, बल्कि उससे वो सौदा करती है कि अगर तुम उसे पकड़ कर ले आओ तो मैं तुम्हारी मरी हुई पत्नी को जिंदा कर दूंगी, एक जान के बदले एक जान। हंसमैन को और क्या चाहिए था, वह तैयार हो जाता है। फिर वो फिन और उसके आदमियों के साथ डार्क फॉरेस्ट में पहुंच जाता है। यहाँ हम देखते हैं कि snow white को होश आ जाता है और वो किसी के आने की आहट सुनती है, इसलिए एक पेड़ के जड़ों के बीच छिप जाती है। पर हंसमैन उसे पकड़ लेता है। snow white उससे पूछती है तुम मुझे बचाने आए हो, पर तभी फिन वहाँ आ जाता है।
क्या
snow white huntsman से रिक्वेस्ट करती है कि मुझे उसके हवाले मत करो, क्वीन रेविना को मेरा दिल चाहिए, वो मुझे मार डालेगी। फिन हंसमैन से snow white को उसे दे देने के लिए कहता है तो हंसमैन उससे कहता है पहले मेरी वाइफ चाहिए। इस पर फिन उससे कहता है मेरी बहन के पास बहुत शक्तियां हैं और कोई भी शक्ति किसी मरे हुए को जिंदा नहीं कर सकती। इस बात पर हंसमैन को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो फिन और उसकी सेना पर हमला कर देता है, लेकिन फिन खुद को बचाकर वहां से भाग जाता है। इसके बाद हंसमैन snow white की पहचान पूछता है पर वह उसे नहीं बताती, बल्कि उसके साथ सौदा करती है कि तुम मुझे विलियम के फादर ड्यूक के पास पहुंचा दो तो मैं तुम्हें हजार सोने के सिक्के दूंगी। यहाँ मैं आपको बता दूं ड्यूक वही है जो किंग मैग्नस के मरने के बाद विलियम और बाकी बची हुई सेना को साथ लेकर रेवेना के राज्य से निकलने में कामयाब हो पाए थे और ये लोग आज भी रेवेना के खिलाफ जंग जारी रखे हुए हैं। उन सभी का नेतृत्व ड्यूक कर रहा था, इसलिए snow white ड्यूक के पास जाना चाहती थी। हंसमैन को snow white का सौदा मंजूर होता है।
यहाँ
दूसरी तरफ हम देखते हैं ड्यूक विलियम को बताता है कि snow white जिंदा है और वो रेवेना के कैद से भाग गई है। फिन को उसकी तलाश है। विलियम snow white को बचाने के लिए जाने लगता है। ड्यूक नहीं चाहता कि विलियम snow white के पीछे जाए, लेकिन विलियम अपने पापा की बात नहीं मानता और वो फिन के पास जाता है और अपनी तीरंदाज का हुनर दिखाकर उसे इम्प्रेस कर देता है। फिन को विलियम की सच्चाई पता नहीं थी और वो उसे अपने साथ लेकर snow white को ढूंढने के लिए निकल पड़ता है। यहाँ हम डार्क फॉरेस्ट में देखते हैं कि हंसमैन और snow white एक रास्ते से गुजर रहे थे। तभी वहाँ मरी हुई हिरन दिखती है जो सड़ रही थी और कुछ तितलियां उसे खा रही थी। snow white को यह देखकर बुरा लगता है। तब हंसमैन उसे बताता है कि किंग मैग्नस के राज्य में सब कुछ बहुत अच्छा था, रेवेना ने सब कुछ बर्बाद कर दिया, सभी एक दूसरे के दुश्मन हो गए हैं। फिर वो आगे बढ़ जाते हैं और एक पुल से होकर गुजर रहे थे जहाँ हड्डियाँ पड़ी हुई थी। तभी वह एक विशाल दानव उठ खड़ा होता है और वह हंसमैन को मारकर दूर गिरा देता है। हंसमैन snow white को वहाँ से भाग जाने के लिए बोलता है, लेकिन वो नहीं जाती। दैत्य हंसमैन को मारने ही वाला था कि snow white उस दैत्य पर जोर से चीखती है। बदले में वो दैत्य भी snow white पर दहाड़ता है, लेकिन जब वो snow white की आंखों में देखता है।
तब वह अचानक से शांत हो जाता है और वहाँ से चला जाता है। हंट्समैन snow white को डांटता है कि मेरे कहने पर तुम भागी क्यों नहीं? तब वो उससे कहती है कि अगर मैं भाग जाती तो तुम मर चुके होते हैं। फिर हंट्समैन snow white को सेल्फ डिफेंस के लिए कुछ ट्रेनिंग देता है जो बाद में उसे काम आने वाली थी। इसके बाद वो लोग डार्क फॉरेस्ट से बाहर आ जाते हैं, जहां उन्हें पानी में बोट आता हुआ दिखता है जिसमें कुछ औरतें थी। यह दोनों उनसे बताते हैं कि क्वीन रेविना से वो बचकर भाग रहे हैं और वो औरतें उन्हें अपने साथ अपने कबीले में ले जाती है जहाँ कोई आदमी नहीं था। सभी आदमियों को रेवेना ने अपनी सेना बनाने के लिए पकड़ लिया था। उस कबीले के सभी औरतें और बच्चियों ने अपने फेस को खुद ही बिगाड़ा हुआ था ताकि वे सुंदर ना लगे और क्वीन रेविना उनकी सुंदरता और उम्र ना छीन सके। यहाँ हंट्समैन को पता चलता है कि जिसके साथ वो इतने समय से है वह snow white है, किंग मैग्नस की बेटी। वह snow white को उन कबीले वालों के साथ छोड़ करके वहाँ से चला जाता है और आधी रात में वहाँ फिन और उसके सैनिक आ जाते हैं और कबीले में आग लगा देते हैं। सभी यहाँ वह भागने लगते हैं। हंट्समैन वहाँ से अभी ज्यादा दूर नहीं गया था, वह उस जलते हुए आग को देख लेता है और snow white को बचाने के लिए कबीले में वापस आ जाता है। कबीले की औरतें हंट्समैन से कहती है कि वो snow white को यहाँ से लेकर भाग जाए। न चाहते हुए भी snow white को हंट्समैन के साथ जाना पड़ता है। फिन ने पूरे कबीले को जला दिया और वहाँ की औरतों को मार डाला। यहाँ दूसरी तरफ हम रेवेना को देखते हैं जो बूढ़ी हो रही थी, उसकी शक्तियां भी कम होती जा रही थी। वह अपना बचपन याद करती है। इसी राजा के घुड़सवार आए हुए थे और सभी को मार रहे थे। उस वक्त रेवेना की माँ उससे कहती है कि तुम्हारी खूबसूरती ही तुम्हें बचा सकती है और यह एक सम्मोहन है। और वो रेवेना की हथेली को काट कर उसके खून की तीन बूंदें एक व्हाइट लिक्विड पे मिलाती है और रेवेना को उसे पिला देती है और बोलती है यह सम्मोहन तुम्हारी खूबसूरती और शक्ति बढ़ाएगा, पर सावधान रहना, सुंदरता के लहू से यह सम्मोहन तोड़ा जा सकता है। फिर वो घुड़सवार वहां आ जाते हैं और उसकी माँ को घसीटते हुए ले जाते हैं। वो चीखती है, हमारा प्रतिशोध जरूर लेना। यह सब याद करके रेवेना रो रही होती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हंट्समैन और snow white एक जंगल से जा रहे थे, तभी उनका पैर एक फंदे पे पड़ता है और वे दोनों पेड़ से उल्टा लटक जाते हैं। तभी मूवी में एंट्री होती है आठ छोटे बौनों की। वे सभी लोग उन्हें पकड़कर लूटने वाले थे। ये सभी हंट्समैन को पहचानते थे और जब हंट्समैन को लूटने के लिए उसकी तलाशी लेते हैं तब बस एक चांदी का सिक्का मिलता है। वे लोग चिढ़ जाते हैं और हंट्समैन को बोलते हैं कि हमारे सिक्के कब वापस करोगे। तब हमें पता चलता है कि हंट्समैन इन लोगों से भी उधार लिए हुए हैं। बौना आपस में डिस्कस करते हैं कि वे हंट्समैन को मार डालेंगे। तब snow white उसे कहती है कि हमारी मदद करो, मैं किंग मैग्नस की बेटी snow white हूँ, हमें रेवेना के खिलाफ लड़ना होगा। बौने उस पर यकीन नहीं करते। तभी एक बौना जो देख नहीं सकता था अपना नकाब उतारता है और उन सबसे कहता है कि इसके रगों में शाही खून है, ये रेवेना को मार सकती है, इसके नसीब में राजयोग है। दरअसल इन आठ बौनों के पास कोई ना कोई स्पेशल पावर होती है। वे सभी snow white का साथ देने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब ये लोग परियों के जंगल में जाते हैं। ये जंगल बहुत ही सुंदर था जहाँ छोटी छोटी नन्ही परियां थी। सुंदर साफ जंगल, इसके सभी जानवर भी बहुत खास थे। मूवी का ये सीन बहुत ही सुंदर था और मेरा फेवरेट भी है। काश मैं इस जंगल में जा सकती। रात हो जाती है और ये सभी वहाँ खाना खाकर आराम कर रहे होते हैं। सुबह जब snow white जगती है उसे वही दो चिड़िया दिखती है। उन दोनों चिड़िया के अंदर से दो छोटी छोटी परियां निकलती है जो snow white को अपने पीछे आने का इशारा करती है। snow white उसके पीछे जाती है, बाकी सभी भी snow white के पीछे जाते हैं। फिर हम देखते हैं एक बहुत सुंदर सा सफेद हिरन।
एक पेड़ के नीचे खड़ा था। snow white उसे प्यार से सहलाती है। तभी वो बौना जिसे दिखता नहीं था वो हंसमैन को बोलता है कि इस हिरन को आज तक किसी ने नहीं देखा। वो snow white को अपना आशीर्वाद दे रहा है। हंसमैन को इस बात पर यकीन नहीं था। तब बौने उससे कहते हैं कि आँख होते हुए भी तुम अंधे हो, तुम्हें नहीं दिखता। snow white खुद एक जीवन है, वह इस राज्य को फिर पहले जैसा बना देगी जैसे वो पहले था। उसके आने के बाद हम सभी बौनों की बीमारी भी ठीक हो रही है। अब हमें सोना मिले ना मिले, snow white जहाँ जाएगी हम उसके साथ ही जाएंगे। तभी फिन और उसकी सेना वहाँ आ जाती है, उन सभी पर तीरों से हमला कर देती है और वो हिरन भी घायल हो जाती है, लेकिन वो हिरन छोटी छोटी तितलियां बनकर हवा में गायब हो जाती है। यहाँ फिन की सेना में विलियम भी था। जानबूझकर वह इस सेना में भर्ती हुआ था ताकि वह snow white को ढूंढ सके। snow white उसे पहचान लेती है क्योंकि वो बचपन से उसका फ्रेंड था। यहाँ पर हम देखते हैं कि हंसमैन फिन से लड़ रहा होता है। फिन पूरी तरह से हंसमैन पर हावी हो रहा था। साथ ही वो उससे यह भी कहता है, तुम्हारी पत्नी मरते वक्त तुम्हारा नाम ले रही थी पर तुम वहाँ पर नहीं थे। फिर हंसमैन को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो उसे उठाकर एक टूटे हुए पेड़ पर धक्का दे देता है, जिसकी सूखी नुकीली टहनियां उसके शरीर के आर पार हो जाती है। जहां दूसरी तरफ हम देखते हैं रेवेना को यह बात पता चल जाता है उसका भाई घायल हो गया है, वह उसका दर्द महसूस कर सक रही थी। तभी फिन अपने मैजिकल पावर से अपनी बहन से मदद मांगता है। वो कहता है कि मुझे बचा लो, पर रेवेना बहुत कमजोर हो चुकी थी। वो अपने भाई से कहती है मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकती, और इस तरह से फिन मर जाता है। इसके बाद हम देखते हैं हंसमैन, snow white, विलियम और वो बचे हुए सात बौने आगे बढ़ जाते हैं। अब वे लोग एक ऐसी जगह पर पहुंचते हैं जो पूरी तरह से बर्फ से घिरा हुआ था। वे वहाँ पे रात गुजारते हैं। अगले दिन snow white बर्फ में घूम रही थी, तभी विलियम वहाँ पे आ जाता है और वो दोनों अपने बचपन की बातें याद कर रहे होते हैं। विलियम snow white को एक एप्पल देता है। एप्पल खाते ही snow white की हालत खराब हो जाती है। वह एप्पल जादुई जहरीला एप्पल था। दरअसल जिसे वो विलियम समझ रही थी वो क्वीन रेवेना थी। snow white की हालत और बिगड़ती जाती है और वो नीचे गिर जाती है। फिर रेवेना उसे कहती है, मेरी सुंदरता का सम्मोहन तुम ही तोड़ सकती थी, पर अब ऐसा हो ही नहीं सकता। और वो snow white का दिल निकालने वाली थी। इतने में हंसमैन और विलियम snow white को वहां ना पाकर खोजते हुए रेवेना के पास आ जाते हैं और रेवेना कौवा का रूप लेकर वहां से उड़ जाती है। snow white मर जाती है। विलियम snow white को किस करता है, तभी भी वो नहीं जगती। जैसा कि बचपन में हम fairy tales में सुनते थे कि अपने प्यार से किस पाने पर snow white जग जाती है, पर यहाँ वो नहीं उठती। फिर वे सभी snow white को लेकर ड्यूक के कबीले में आ जाते हैं। उसके बॉडी को एक बड़े से कमरे में लिटाया जाता है। हंसमैन अकेला ही उस कमरे में था। snow white को मरा हुआ देख करके वो बहुत ही दुखी था। वो ड्रिंक करते हुए snow white की बॉडी से बातें करने लगता है। वो उससे कहता है, तुम मुझे मेरी पत्नी की याद दिलाती हो। मेरी पत्नी के मरने के बाद मैंने अपनी लाइफ को पूरी तरह से बर्बाद कर ली थी, पर तुम्हारे आने पर मैं फिर पहले जैसा फील कर रहा था। अब हंसमैन भी snow white को लाइक करने लगा था। इसके बाद हंसमैन snow white को किस करता है। हंसमैन की आंखों से आंसू snow white की फेस पर गिरते हैं और वो वहां से चला जाता है। तभी हम देखते हैं snow white अपनी आंखें खोलती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हंसमैन की फीलिंग snow white के लिए सच्ची थी। इसके बाद snow white ड्यूक और उसके सेना से कहती है, वक्त आ गया है रेवेना को खत्म करने का, तुम सब जानते ही हो उसे सिर्फ मैं ही मार सकती हूँ। हंट्समैन उसे जिंदा देखकर बहुत खुश था। नेक्स्ट डे ये सभी रेवेना के किले में हमला कर देते हैं। रेवेना ने युद्ध के लिए कई सारी जवान लड़कियों से उसकी सुंदरता और उम्र छीन कर उन्हें मारकर जवान बन गई थी। वार स्टार्ट हो जाता है। snow white किसी तरह रेवेना के पास पहुंच जाती है। रेवेना की शक्तियों के आगे snow white का बच पाना बहुत ही मुश्किल हो गया था। विलियम और हंट्समैन भी वहाँ पे आ जाते हैं, पर रेवेना अपनी पावर से कुछ कांच की मैजिकल सेना तैयार कर लेती है जो उन पर हमला कर देते हैं। विलियम और हंट्समैन उन्हें जितना भी मार रहे थे पर वो नष्ट हो ही नहीं रहे थे। रेवेना snow white को खंजर से मारकर उसका दिल निकालने ही वाली थी कि snow white को हंट्समैन के बताए हुए सेल्फ डिफेंस के ट्रिक याद आ जाते हैं, इसलिए वो एक हाथ से रेवेना के खंजर को रोकती है, दूसरे हाथ से उसके सीने के पास अपना खंजर निकालकर मार देती है। इस तरह रेवेना का अंत हो जाता है। कांच की सेना भी टूटकर बिखर जाती है। रेवेना के मौत के साथ ही पूरे राज्य में हरियाली छा जाती है, सब कुछ पहले जैसा हो जाता है। snow white को उसके डेड का क्राउन पहनाया जाता है और यह मूवी यहीं एंड हो जाती है। अगर आपको लगता है कि रेवेना का अंत हो गया है तो इस मूवी का सेकंड पार्ट आपको जरूर देखना चाहिए। अगर आप सेकंड पार्ट का भी एक्सप्लेनेशन चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करें। मैं जल्द ही सेकंड पार्ट का भी एक्सप्लेन करूंगी। लेकिन अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मुझे भी आप सबका सपोर्ट मिल सके। और आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई है तो वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें।